बच्चों, आज हम मल्टीप्लिकेशन के बारे में सीखेंगे। वैसे तो बहुत सारे मेथड्स हैं मल्टीप्लिकेशन करने के लिए। आज का जो मेथड है उसको बोलते हैं Lattice Multiplication. तो Lattice Multiplication कैसे करना है वो हम सीखेंगे आज। तो उससे इसको स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ चीज़ें प्रैक्टिस करनी होगी। पहले उसको प्रैक्टिस कर लेते हैं कि कैसे मल्टीप्लिकेशन आप Lattice Multiplication कर सकते हैं। एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि two digit number 24 multiply 52। आपको कैसे लिखना है ये 24 और 52, वो आप पहले सीखो। आप ऐसे एक रेक्टेंगल बॉक्स बनाएंगे, एक वर्टिकल लाइन बनाएंगे, यहाँ लिखेंगे 2, यहाँ लिखेंगे 4, फिर एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनाएंगे आप, यहाँ लिखेंगे 5, यहाँ लिखेंगे 2, राइट। ध्यान से देना है, एक ही बॉक्स के ऊपर 24 नहीं लिखना है, मतलब आपको ऐसे नहीं लिखना है। ऐसे एक बॉक्स बना लिया आपने, बॉक्स बनाने के बाद आप 24 यहाँ नहीं लिखेंगे, या फिर आप 52 ऐसे नहीं लिखेंगे, ये गलत है, ऐसे नहीं करना है आपको। आप 1 डिजिट ये 2 यहाँ लिखेंगे, 4 डिजिट यहाँ, 4 यहाँ लिखेंगे, मतलब कि वंस प्लेस राइट साइड में और टेंस प्लेस जो है 2 वो आप लेफ्ट में लिखेंगे इसको। उसी तरह 5 और 2 को भी ऐसे ही लिखना है। एक और प्रैक्टिस कर लेते हैं, जैसे आप करेंगे 6 2 4 मल्टीप्लाई 5 2 9। अगर ऐसा है आप पहले एक बॉक्स बनाएंगे ऐसे, बॉक्स बनाने के बाद, बॉक्स बनाने के बाद आप इसको कैसे लिखना वो पहले आप सीखो। आप इसमें ऐसे वर्टिकल लाइन बनाएंगे आपने, वर्टिकल लाइन बनाने के बाद आप लिखेंगे 6, यहाँ लिखेंगे 2, यहाँ लिखेंगे 4, यहाँ पर आप हॉरिजॉन्टल लाइन बनाएंगे ऐसे, उसके बाद आप यहाँ लिखेंगे 5, यहाँ लिखेंगे 2, यहाँ लिखेंगे 9। I hope you have understood this. And after that what you need to do is you will draw a diagonal. आप यहाँ पर डायगोनल बनाएंगे, डायगोनल इसको बोलते हैं, ये कॉर्नर को इस कॉर्नर को जोड़ना है, ऐसे डायगोनल बनाएंगे आप, ऐसे डायगोनल बनाना है आपको, ऐसे डायगोनल बनाना है, ऐसे डायगोनल बनाना है आपको, राइट। चलो इसमें इसको देखते हैं कैसे करना है। आपने क्या करना है, आपको क्या करना है, आपने एक डायगोनल बनाया, इस डायगोनल के ऊपर में क्या नंबर है, 6 है, और इस बॉक्स का ये जो रेक्टेंगल है इसके ऑपोजिट में कौन सा नंबर है, 5 है। तो आपको 6 और 5 को मल्टीप्लाई करना है, आपको 2 और 5 को मल्टीप्लाई नहीं करना है। आपको ये जो बॉक्स है इस बॉक्स के ऊपर क्या दिया वो देखना है आपको। इस बॉक्स के ऊपर 6 दिया है, इस बॉक्स के ऊपर 2 तो दिया नहीं है, इस बॉक्स के ऊपर 6 दिया है, तो 6 को इसके ऑपोजिट में जो नंबर है उससे मल्टीप्लाई करना है। तो 6 5 या 30, आप लिखेंगे 30। उसके बाद अगला डायगोनल बना लिया आप, इसके ऊपर क्या है, 2 है, 2 इस बॉक्स के साइड में क्या है, 5 है, तो 5 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे you will get 10। उसी तरह इसको करेंगे आप तो आपको 20 आएगा, क्योंकि 5 4 या 20 होता है। उसी तरह आप ऐसे करेंगे इसको, इसको ऐसे करेंगे आप, डायगोनल करेंगे, 6 इसके ऊपर 6 है, सिक्स को आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स टू जो ट्वेल्व, और अगला डायगोनल बना दिया मैंने। उसके बाद टू को, ये क्योंकि इसके ऊपर टू है और इसके साइड में भी टू है, तो टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे आपको फोर मिलेगा। तो फोर तो सिंगल डिजिट है, तो आपको हमेशा जब सिंगल डिजिट आएगा आपको ज़ीरो फोर लिखना है, याद रखना हमेशा सिंगल डिजिट आएगा। सपोज कर लो सेवन आया तो आपको लिखना है ज़ीरो सेवन, अगर नाइन आया तो आपको लिखना है ज़ीरो नाइन, अगर आपके पास टू आया तो आप लिखेंगे ज़ीरो टू, और ज़ीरो को ऊपर लिखना है, देखो हमेशा ऊपर लिखना है और नीचे लिखना है नंबर, राइट। तो एक और देख लेते हैं, जैसे ये रहा, वेरी गुड, फोर और टू, फोर टू जो एट, सिंगल डिजिट है तो आप लिखेंगे ज़ीरो और यहाँ लिखेंगे आप एट। उसी तरह आप इसको, इसको लिखना होगा तो क्या करेंगे, इसके ऊपर क्या है सिक्स है, इसके साइड में क्या है नाइन है, नाइन सिक्स फिफ्टी फोर, आप लिखेंगे फाइव, यहाँ लिखेंगे फोर। उसके बाद अगला, इसको आपने डायगोनल बनाया, इसके ऊपर टू है, इसके साइड में नाइन है, नाइन टू जो एटीन, आपने एटीन किया। उसके बाद फोर को नाइन के साथ आप मल्टीप्लाई करेंगे, फोर को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी सिक्स आएगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, ये जो पहला बॉक्स है, ये रही जो मैंने डार्क किया, जो इसके इसमें जो भी नंबर है उसको नीचे लिखेंगे। सिंपल पहला काम आपको ये करना है। ये जो रेक्टेंगल है, सॉरी ये जो ट्रायंगल, it's not a rectangle, it's a triangle, ये जो ट्रायंगल के अंदर जो भी नंबर होगा उसको यहाँ लिख दो, सिंपल से बहुत ईजी है। उसके बाद आप क्या करेंगे, इसके बाद बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो लाइन जा रहा है ना सीधा, ये रहा, ये लाइन जा रहा है, ये रहा, मैंने डार्क कर दिया इसको, और इसके ये जो दूसरा लाइन है, इन दोनों लाइन के बीच में अंदर, इन दोनों लाइन के अंदर मान लो ये रास्ता है ऐसे, इन दोनों लाइन के अंदर क्या क्या नंबर है, एट है, थ्री है, एट है, इन तीनों को प्लस करना है। आपको प्लस करना है तो कितना हो जाएगा, eight plus three is eleven, eleven को एट से मल्टीप्लाई करेंगे you will get nineteen. तो आप कैसे लिखेंगे, नाइन लिखा और वन को छोटा लिखा और सर्कल कर दो, सर्कल इसलिए क्योंकि ये कैरी है ये। अब अगला देखो, अगला रास्ता कौन सा है, ये वाला, इसको भी डार्क कर दो तो आपको समझ में आ जाएगा, ये रहा, ऐसा डार्क कर दो इसको, ये पूरा डार्क करना है, ये सीधा लाइन है जहाँ तक जा रहा है वहाँ तक पूरा आपको लेना है। तो ये हो गया रास्ता इसका। इस रास्ते में जो जो नंबर आ रहा है सबको प्लस करना है आपको, four one four zero zero, इस सबको प्लस करना है। तो फोर प्लस वन करेंगे फाइव आएगा, फाइव प्लस फोर नाइन आएगा, नाइन को जीरो से करेंगे नाइन आएगा, नाइन को फिर जीरो से करेंगे नाइन आएगा। तो नाइन नहीं लिखना है यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर कैरी वन भी है, तो नाइन के साथ वन प्लस करेंगे you will get ten. तो आप वन को वन अगेन कैरी सर्कल कर दो और इसको हटा दो ताकि आपको पता लग जाए कि हमने ऐड कर लिया। उसके बाद अगला, अगला रास्ता कौन सा, ये लंबा लाइन देखो आप, इस लंबा लाइन को देखो आप, इसके अंदर में इन दोनों लाइन के अंदर में क्या क्या नंबर है, फाइव है, टू है, ज़ीरो है, ज़ीरो है, टू है। देखो कितना ईजी से दिखाई दे रहा है आप। आप इसको प्लस करेंगे, five plus two is seven, seven को टू से प्लस करेंगे, सेवन को टू से प्लस करेंगे, you will get a a nine, और नाइन को इस वन के साथ प्लस करेंगे, ये रही जो कैरी वन है, वन के साथ प्लस करेंगे, राइट। तो आपको मिलेगा टेन, तो आप यहाँ पर वन अगेन कैरी हो जाएगा, इसको हटा दो ताकि हमने ऐड कर लिया। अब अगला देखो आप, इन दोनों के बीच में क्या है, इन दोनों के बीच में वन है और यहाँ ये वन है, वन प्लस वन is to और टू ये कैरी हो गया थ्री, ये थ्री हो गया, काट दो उसको, और यहाँ पर थ्री है, तो आपका आंसर क्या हो गया, three three zero zero nine six, three three zero zero nine six, ये आंसर हो गया इसका, राइट। इस तरह से आप करना। चलो कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं हम लोग, एक और कुछ नंबर्स प्रैक्टिस कर लेते हैं। अभी हम एक नंबर ले लेते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल twenty five, twenty five multiply forty six, बहुत सिंपल है ये। आपको एक बॉक्स बनाना है ऐसे, बॉक्स बनाने के बाद आप वर्टिकल लाइन बनाएंगे ऐसे, उसके बाद हॉरिजॉन्टल लाइन बनाएंगे आप, इसके ऊपर आप लिखेंगे टू, यहाँ लिखेंगे आप फाइव, यहाँ लिखेंगे फोर, यहाँ लिखेंगे सिक्स। अब इसका डायगोनल बना दिया आपने, फोर टू जा एट, सिंगल डिजिट है, एट जो है वो सिंगल डिजिट है, इसलिए आप ज़ीरो पहले लिखेंगे और नीचे एट लिखेंगे। आप एट ऊपर और नीचे ज़ीरो कभी मत लिखना, आपका आंसर कभी नहीं आएगा, आपका गलत हो जाएगा सब। अगर सिंगल डिजिट है तो ज़ीरो पहले ऊपर लिखना है, उसके नीचे एट लिखना है। उसके बाद इसका हो गया फाइव फोर या ट्वेंटी, इसको फटाफट कर लेते हैं देखो। इसके बाद सिक्स टू जा ट्वेल्व, और इसको कर लेते हैं अभी फाइव सिक्स जा थर्टी, ओके। अब ये ट्रायंगल के नीचे, इस ट्रायंगल के नीचे ज़ीरो है तो ज़ीरो लिखो। अब उसके बाद लाइन कौन सा है, किन दोनों लाइन के बीच में, ये जो लाइन जा रहा है और ये जो लाइन जा रहा है, इन दोनों के अंदर में क्या क्या नंबर है वो सबको प्लस करना है। यानी आपको प्लस करना है टू, थ्री और zero. Two plus three is five, okay. अगला, इन दोनों लाइन की, ये जो लाइन और ये वाला लाइन, इन दोनों लाइन के बीच में क्या क्या नंबर आ रहा है उस सबको आपको प्लस करना है। तो eight plus one is nine, nine plus two is eleven, one लिखा और वन को छोटा करके लिखा ताकि वो पता लग जाए वो कैरी है। उसके बाद ये वन को ज़ीरो से प्लस करेंगे तो वन आएगा, तो आंसर कितना हो गया, इसका आंसर हो गया वन, और ये वाला वन इसको काट दो क्योंकि हमने ऐड कर लिया है, तो फाइव और जीरो, तो आंसर हो गया वन वन फाइव जीरो। और एक नंबर देख लेते हैं अभी, एक दूसरा नंबर देख लेते हैं। दूसरा नंबर है थ्री डिजिट नंबर ले लेते हैं, one forty six multiply two hundred thirteen. इसके लिए आप थोड़ा बड़ा बॉक्स बना दो क्योंकि ये थ्री डिजिट नंबर है। So draw this, now draw vertical line, vertical line एक हो गया, दो वर्टिकल लाइन हो गया, write down here one four six, okay. Will draw horizontal line one और another one more line. Now write down here two one three. Now what we need to do is we'll Draw a diagonal, इसका डायगोनल हमने ड्रॉ किया। नाउ अभी बोलो आप वन, इसके नीचे इस जस्ट इसके ऊपर वन है और इसके साइड में टू है, so one into two is two, तो सिंगल डिजिट है तो आप लिखेंगे ज़ीरो टू। उसके बाद इसको करो आप फोर टू जो एट, ज़ीरो एट, क्योंकि सिंगल डिजिट है। सिक्स टू जो ट्वेल्व, वन टू। उसके बाद इसको करो आप वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, वन वन जा वन तो ज़ीरो वन। उसके बाद यहाँ पर फोर को वन से करेंगे ज़ीरो फोर। उसके बाद इसको करेंगे आप सिक्स को वन से करेंगे सिक्स वन जा सिक्स तो ज़ीरो सिक्स। हमेशा ज़ीरो ऊपर लिखना मैंने बोला है आपको, अगर वन डिजिट होगा तो। उसके बाद ये नंबर देखते हैं, उसके बाद थ्री वन जा थ्री तो ज़ीरो थ्री। उसके बाद इसको करते हैं आप फोर थ्री जा ट्वेल्व। उसके बाद सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, क्यों ये नम ये जो बॉक्स है इसके ऊपर है सिक्स और इसके साइड में थ्री, सो सिक्स थ्री जा एटीन। एटीन किया, मैंने आपको पहले ही बताया, ये जो सबसे पहले आपको ये ट्रायंगल वाला नंबर को नीचे लिखना है। उसके बाद ट्रायंगल ये तो हो चुका है अभी। उसके बाद अगला क्या है, अगला ये लाइन को देखना है आपको, ये वाला लाइन ये रहा, ये जो लाइन है डार्क कर देता हूँ इसको फिर से, बच्चे इसमें थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। ये जो लाइन है ये रहा, पेरेंट्स थोड़ा इनको बच्चे को थोड़ा बताएंगे कैसे ऐड करना है। ये जो लाइन है डार्क जो लाइन किया हुआ है, इन दोनों लाइन के बीच में जो नंबर्स हैं, इन दोनों लाइन के अंदर में क्या क्या नंबर्स हैं, टू वन सिक्स, वो आपको करना, मतलब ये वाला ट्रायंगल, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल, ये तीनों को आपको प्लस करना है। सो कितना हो गया, two plus one is three, three plus six is nine, ये नाइन हो गया। उसके बाद नेक्स्ट नंबर देखो आप, और एक लाइन खींचो तो डार्क कर दो ताकि आपको समझ में आ जाए। ये डार्क कर दिया मैंने ताकि आपको समझ में आ जाए। इन दोनों डार्क लाइन के बीच में जो नंबर्स है उसको प्लस करना है। So three plus one is four, four plus four is eight, eight plus two is ten. तो टेन के लिए आपने छोटा सा वन कैरी है इसलिए वन को सर्कल में डाल दिया। This is ten, so one is carry. Again will add the next number. Next number क्या है, ज़ीरो है, वन है, ज़ीरो है, एट है, वन है, इन सबको प्लस करना है। तो आप क्या करेंगे, आप वन को एट से प्लस किया नाइन, नाइन प्लस वन टेन, और ये कैरी है एक टेन प्लस वन इलेवन, तो इलेवन हो गया। इलेवन कैसे हो गया, क्योंकि हमने एक कैरी है, कैरी इसको काट दो। ताकि क्यों काटा मैंने, क्योंकि इसको मैंने इसके साथ ऐड कर लिया है ना। उसके बाद अब अगला है टू, इस टू को इधर में कोई नंबर नहीं है, केवल टू ही है ना, ज़ीरो है ज़ीरो है, तो यहाँ केवल टू है। टू के साथ आप वन पर प्लस करेंगे you will get three, और यहाँ पर तो ज़ीरो है, कैरी तो है नहीं, ज़ीरो है तो ज़ीरो ज़ीरो ही रहेगा। तो answer is three one zero nine eight, three one zero nine eight. This is one number, and we'll, I'll show you one more number after that. You need to do a lot of practice at home. So I'll show you one more number. Let's see, one more number is 948.
Multiply 827. Now for this we need a big box. ऐसा ऐसा बड़ा सा बॉक्स बना लेते हैं, ऐसे ऐसा बड़ा बना लिया मैंने। उसके बाद ऐसा मैंने बना लिया vertical line. Now draw horizontal line. उसके बाद आप लिखेंगे नाइन नाइन फोर एट, उसके बाद आप लिखेंगे eight to seven. Eight to seven मतलब ये वाला एट टू सेवन, इसको ऐसे लिखना है आपको। अब डायगोनल बनाओ फटाफट, कितना होगा, नाइन एट जा सेवेंटी टू, आपने लिखा सेवेंटी टू। उसके बाद एट फोर जाओ, इसके ऊपर फोर है, इसके साइड में एट है, एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू हो गया। एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर लिख लिया मैंने। उसके बाद अगला नाइन टू जा एटीन, नाइन टू जा एटीन। उसके बाद फोर टू जा एट, देखो सिंगल नंबर आ रहा है तो आप लिखेंगे ज़ीरो एट, ज़ीरो एट। उसके बाद एट टू जा सिक्सटीन, एट टू जा सिक्सटीन। उसके बाद अगला है नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री मैंने लिख दिया। उसके बाद अगला सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ये मैंने लिख दिया। उसके बाद एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, ये मैंने लिखा फाइव सिक्स। फटाफट हो गया। अब ये सिक्स को नीचे लिखना है आपको, ये वाला सिक्स मैंने पहले ही बोला है आपको, पहले आपको सबसे पहले ट्रायंगल वाला, ये यहाँ से शुरुआत करना है, ट्रायंगल वाला नंबर नीचे लिख लिया। अब ट्रायंगल के बाद अगला क्या आ रहा है, ये तीनों, ये तीनों आ रहा है, ये रहा, ये तीनों नंबर आ रहा है, ये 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 तीनों को आप प्लस करेंगे तो eight plus five, eight plus five is thirteen, thirteen plus six is nineteen. तो आप लिखेंगे नाइनटीन, वन के लिए कैरी, तो सर्कल कर दिया मैंने। उसके बाद अगला नंबर क्या है, ये ये तीनों को प्लस करना है, three two eight one one, क्योंकि एक रास्ते में पड़ रहा है, ऐसे ऐसे जाना है आपको, ठीक है। ये पैरेलल लाइन देखना है ऐसे, ये रहा, ये पैरेलल लाइन आपको देखना है, राइट। पैरेलल लाइन क्या होता है, इसको बोलते हैं ना पैरेलल लाइन, ये रहा ऐसे, इसको बोलते हैं पैरेलल लाइन। तो ये पैरेलल लाइन आपको देखना है। Three plus two is five, five plus eight, five plus eight is thirteen, thirteen plus one fourteen, fourteen plus four eighteen, और एटीन, और यहाँ पर एक कैरी ये रहा नाइनटीन, तो आप ये लिखेंगे यहाँ पर नाइनटीन, और ये वाला को काट दो ताकि आपको कैरी पता लग जाए। कैरी हमने फॉरवर्ड किया। अगला देखते हैं, eight plus six, eight plus six is fourteen, fourteen plus two sixteen, sixteen plus six is twenty two, twenty two और यहाँ पर एक one, twenty two one, twenty three, twenty three, two को सर्कल कर दो ताकि वो कैरी हो जाए। और आप two plus one three, three plus three six, six plus two, six plus two is eight, इसको काट दो आप, ओके। अब यहाँ इसमें कोई कैरी नहीं है और ये सेवन यहाँ लिख दो, तो आंसर इसका हो जाएगा, आंसर इसका हो जाएगा seven eight three, seven eight eight three nine nine six, ठीक है, seven eight three nine nine six, that is seven lakh eighty three thousand nine hundred ninety six. So I hope you have understood this. You need lot of practice. You take first you, you start writing, uh, two digit number, Okay, start practicing using two digit number. आप पहले टू डिजिट नंबर लेकर प्रैक्टिस करो, you'll automatically uh, after practicing so many questions uh, you'll come to know that this method is also one of the easiest method to find the multiplication. Okay, thank you so much.